excel में दोस्तों debits credits professional तरीके से कैसे maintain karenge, ये इस video में आपको सीखने को मिलेगा। बिल्कुल सिंपल स्टेप्स में बेसिक फॉर्मूलेज का यूज करके ना आप excel में professional तरीके से balance sheet create कर सकते हो। टाइम वेस्ट नहीं करना है, video फटाफट शुरू करना है। बस लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है सी सेवन सेल पे और ये कुछ हेडिंग्स आपको टाइप कर लेनी है। कॉलम्स की विड्थ आप एडजस्ट कर लेना। ये डेट वाला कॉलम है, इसकी विड्थ मैंने थोड़ी ज़्यादा कर ली है और ये डिस्क्रिप्शन वाला कॉलम है, इसकी विड्थ भी मैंने थोड़ी सी ज़्यादा कर ली है, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद इनको करना है सिलेक्ट और इनको हाईलाइट कर लेना है। तो मैंने येलो कलर से ये हाईलाइट कर दिए, बोल्ड कर दिया। इसके बाद रेंज आपको सेलेक्ट कर लेनी है। आपको जहां तक भी लगता है कि आपका डाटा जा सकता है, रेंज आप सेलेक्ट कर लीजिए और इस पे लगा दीजिए ऑल बॉर्डर, ठीक है, ऑल बॉर्डर मैंने लगा दिया। इसके बाद आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन के नीचे सेल पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आप मंथली क्रेडिट और debit maintain कर रहे हो तो यहाँ पे आप लिखो प्रीवियस मंथ बैलेंस। अगर आप ईयरली यहाँ पे जो है debit और क्रेडिट maintain कर रहे हो तो आप यहाँ पे लिखिए प्रीवियस ईयर बैलेंस। तो मैंने यहाँ पे लिखा प्रीवियस ईयर बैलेंस, ठीक है। मान लीजिए मेरा प्रीवियस ईयर का जो बैलेंस था वो था पचास हज़ार रुपये, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है। अब यहाँ कैश बैलेंस वाले कॉलम पे आपको आ जाना है और यहाँ पे इक्वल का साइन लगाना है और ये जो बैलेंस है वो यहाँ पे ले लेना है। एंटर प्रेस कर दिया, यहाँ पे ये बैलेंस आ जाएगा। सबसे पहली वाली रो में ये काम आपको करना है। मैं यहाँ पे मंथली नहीं करूँगा, मैं यहाँ पे ईयरली debit credit maintain कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है प्रीवियस ईयर बैलेंस। अगर आप मंथली करोगे तो यहाँ पे प्रीवियस मंथ बैलेंस आप टाइप कर लेना, जो भी मंथ का बैलेंस हो पिछले महीने का वो आप टाइप कर लेना, उसको यहाँ पे ले लेना, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमारी बेसिक एंट्री स्टार्ट हो जाएंगी। यहाँ पे आप एंट्री लिखोगे तो टाइप करोगे सीरियल नंबर वन, यहाँ पे डेट आपने टाइप कर दी, मान लीजिए दो हज़ार बाईस। यहाँ पे आपको debit credit की डिटेल लिखनी है। तो मान लीजिए हमने क्या किया, हाउस रेंट पे किया, हाउस रेंट पे किया तो पे किया तो हम उसको क्रेडिट में लिखेंगे, मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे मैं कुछ एंट्रीज पहले कर लेता हूँ, उसके बाद हम यहाँ पे फॉर्मुलेज लगाएंगे। तो ये थोड़ी सी debit credit की डिटेल मैंने एंटर कर ली है। अब यहाँ पे कैश बैलेंस के लिए फॉर्मूला हम कैसे लगाएंगे, ये तो डिटेल आप कितनी भी एंटर कर लेना, ठीक है। बस आपको यहाँ पे debit और क्रेडिट maintain करते चले जाना है। यहाँ पे फॉर्मूला आप देखिए कैसे हम लगाएंगे।
formula हम लगाएंगे, यहाँ पे इक्वल का साइन लगाएंगे और यहाँ पे होगा formula if bracket open. अब यहाँ पे एंड का formula हम लगाएंगे लॉजिकल टेस्ट में। कंडीशन जो इफ़ की होगी ना, यहाँ पे हम कंडीशन डायरेक्ट नहीं देंगे, हमें दो कंडीशन एक साथ देनी है, तो एंड का formula इसमें हम लगा देंगे। एंड का formula ब्रैकेट ओपन। पहली कंडीशन क्या होगी कि अगर ये जो सेल है ये खाली है, ठीक है, कॉमा, दूसरी कंडीशन क्या होगी कि अगर ये वाला जो सेल है वो भी खाली है, double quotes open double quotes close, and का formula बंद कर देंगे। ये हो गई कंडीशन कि अगर ये सेल भी खाली है, ये सेल भी खाली है, तो यहाँ पे क्या आ जाए, तो यहाँ पे ये वाला सेल भी खाली रहे, कॉमा लगा के double quotes open double quotes close. Otherwise क्या हो, अदरवाइज यहाँ पे कोई ना कोई ट्रांजैक्शन हुई है, कुछ ना कुछ यहाँ पे अमाउंट लिखा हुआ है, तो क्या हो जाए, तो ऊपर वाले सेल में जो बैलेंस है उसमें ये जो debit किया है बैलेंस वो ऐड हो जाए, माइनस हो जाए जो क्रेडिट हुआ है। बस ये formula हमें लगाना है, ब्रैकेट बंद कर देनी है, एंटर प्रेस कर देना है, formula यहाँ पे लग गया। इसको पकड़ के नीचे तक ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए जहां तक आपकी रेंज है। ये देखिए formula प्रॉपर काम कर रहा है। यहाँ पे आप देखिए पचास हज़ार बैलेंस है, पाँच हज़ार क्रेडिट हुआ तो पैंतालीस हज़ार बचा, फिर से दस हज़ार debit हुआ तो यहाँ पे पचपन हज़ार हो गया, फिर से दस हज़ार क्रेडिट हुआ तो यहाँ पे पैंतालीस हज़ार, फिर से पैंतालीस सौ क्रेडिट हुआ तो यहाँ पे शेष जो बैलेंस है वो आपको दिखाई दे रहा है। अब आपको आगे क्या करना है, एंट्रीज तो यहाँ पे आप बहुत सारी कर लोगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब आगे क्या करना है वो आप देखिए, आगे यहाँ पे एक कॉलम आपको छोड़ देना है, इसके बाद यहाँ से कॉलम कर लेना है सिलेक्ट, कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो, तो ये सारे कॉलम सेलेक्ट हो जाएंगे। किसी भी एक हेडिंग पे आप राइट क्लिक करो और यहाँ से हाइड कर दो इनको, कॉलम हाइड हो गए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो ये पहला कॉलम है, ए वाला कॉलम, इसको सेलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे ये वाला कलर फिल कर देना है, ये वाला, ठीक है। तो यहाँ से हम कलर ले लेंगे, ये वाला कलर मैंने इस पे फिल कर दिया है। और इसके बाद यहाँ पे ये जो ये वाली रो है ना, इसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे भी यही कलर फिल कर देना है। इतना काम हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, जो debit वाला कॉलम है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे सम करना है टोटल debits का, ठीक है। तो ऑल्ट के साथ इक्वल का साइन दबाओगे, सम का formula यहाँ पे आ गया है और जो भी आपकी रेंज है उसको सेलेक्ट कर दो एक ही बार में, जहाँ तक आपने रेंज ले रखी है। एंटर प्रेस कर दो, यहाँ पे टोटल debit आ गया। यहाँ पे भी वही काम करना है, ऑल्ट इक्वल और इसमें आपको ये रेंज दे देनी है। यहाँ पे भी आपको लगाना है formula. Formula क्या होगा, इक्वल Debit minus credit, enter कर देंगे तो यहाँ पे शेष अमाउंट निकल के आ जाएगा। अब आपने एक काम करना है, इन सेल्स को सिलेक्ट कर लेना है, कंट्रोल दबा के रखो और इनको भी सिलेक्ट कर लो, ये रेंज भी सिलेक्ट कर लो आप एक ही साथ। राइट क्लिक करो, फॉर्मेट सेल पे जाओ, करेंसी पे जाओ, यहाँ डेसिमल को जीरो कर दो और यहाँ से रुपए का सिंबल सेलेक्ट करके ओके कर दो, तो ये वैल्यूज़ करेंसी फॉर्मेट में दिखाई देंगी। इतना काम हो गया। इसके बाद आप एक काम कीजिए, ग्रिड लाइंस को हाइड कर दीजिए, व्यू पे जाइए, ग्रिड लाइंस को हाइड मैंने कर दिया। अब यहाँ पे हमें debit credit कैश बैलेंस का सिंबल यानी आइकन लेके आना है। गूगल में आप सर्च कर सकते हो cash icon, debit icon, credit icon, तो वहाँ से कॉपी पेस्ट आप इमेज कर लेना, या फिर ये ट्रेनिंग फाइल आप डाउनलोड करोगे ना तो यहाँ पे ये आइकन आपको मिल जाएंगे, यहाँ से भी आप कॉपी कर सकते हो। तो मैंने क्या किया, इन तीनों आइकन्स को कॉपी किया यहाँ से, कंट्रोल सी, यहाँ Balance sheet पे आके मैंने इनको कर दिया पेस्ट, कंट्रोल वी, ठीक है। थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे ऊपर नीचे, ठीक है, ये मैंने कर लिया। इसके बाद यहाँ पे हम करेंगे क्या, इंसर्ट पे जाएंगे और एक रेक्टेंगल शेप ड्रॉ कर लेंगे। रेक्टेंगल शेप मैंने ये ड्रॉ कर ली और इसमें हमें टाइप करना है total debit amount, total debit amount. अब करेंगे क्या, कीबोर्ड से कंट्रोल की दबा के रखेंगे और इस शेप को पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे तो इसकी एक कॉपी हो जाएगी। वो कॉपी आपको यहाँ पे रखनी है, एक और कॉपी कर लीजिए, वो आपको यहाँ पे रखनी है, ठीक है। यहाँ पे आपको टाइप करना है total credit amount, credit amount, ठीक है, और यहाँ पे आपको टाइप करना है कैश बैलेंस, कैश बैलेंस, ठीक है। अब आप एक काम कीजिए, कंट्रोल दबा के रखो, तीनों शेप्स को एक ही बार में सेलेक्ट कर लो, होम टैब पे जाओ, यहां से फॉन्ट कलर ब्लैक सेट कर दो, थोड़ा सा फॉन्ट साइज इंक्रीज कर दो, इटैलिक कर दो, ठीक है। इसके बाद सेव फॉर्मेट टैब पे जाओ, सेव फिल पे जाओ, नो फिल करो, सेव आउटलाइन पे जाओ, नो आउटलाइन करो, ठीक है। तो इतना काम यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इस शेप को पकड़ के कॉपी कर लो, कीबोर्ड से कंट्रोल की दबा के माउस से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो, कॉपी हो जाएगी। ये मैंने यहाँ पे रख ली है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें लेके आना है debit अमाउंट जो कि सेल में है। तो शेप को सिलेक्ट करने के बाद ना, पहले इसमें जो लिखा हुआ है इसको हम हटा देते हैं एक बार। शेप को सिलेक्ट करने के बाद आपको क्लिक करना है फॉर्मूला बार में, इक्वल का साइन लगाना है और debit अमाउंट पे क्लिक कर देना है, एंटर प्रेस कर देना है, तो ये वैल्यू आपकी यहाँ पे आ जाएगी। अब इस शेप को कॉपी कर लो, यहाँ पे रख लो और एक और कॉपी करके यहाँ पे रख लो। यहाँ पे हमें लाना है क्रेडिट अमाउंट। तो क्रेडिट अमाउंट कौन से सेल में है, इस वाले सेल में है जो कि है जी सिक्स।
और ये जो सेल था, मतलब ये जो सेल है ये है एफ सिक्स। तो यहाँ इस शेप पे आप देखोगे यहाँ पे एफ सिक्स रेफरेंस है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जी सिक्स यानी क्रेडिट अमाउंट का रेफरेंस हम दे देंगे। तो यहाँ पे एफ की जगह पे हम कर देंगे जी, एंटर प्रेस कर देंगे तो ये अमाउंट यहाँ पे आ गया। इसी तरह यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये जो वैल्यू है ये कौन से सेल में है, ये एच सिक्स सेल में। तो एफ की जगह यहाँ पे मैं कर दूंगा एच, रेफरेंस हम चेंज कर रहे हैं बस, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे कैश बैलेंस निकल के आ गया है। ठीक है, इन तीनों शेप्स को सिलेक्ट कर लेंगे, कीबोर्ड से कंट्रोल की दबा के होम पे जाएंगे और इनको कर देंगे बोल्ड। फॉन्ट साइज थोड़ा सा हम ज़्यादा कर लेंगे, जितनी हमें ज़रूरत है उतना कर लेंगे। ठीक है, बस अब देखिए यहाँ पे ये काम कंप्लीट हो गया। थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट आप कर लेना, जैसे शेप को उठा के थोड़ा ऊपर रखना है, ऐसे करना है, तो ये थोड़ी बहुत सेटिंग आप खुद कर लेना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इंसर्ट पे फिर से जाएंगे, शेप्स पे जाएंगे और यहाँ से ये सिंपल वाली लाइन शेप ले लेंगे। यहाँ पे इसको ड्रॉ कर देंगे, सिंपल ये कर दी मैंने, इसको कॉपी करके यहाँ पे रख देंगे बीच में। दोनों को कीबोर्ड से कंट्रोल की दबा के रख रखेंगे और इनको सेलेक्ट कर लेंगे क्लिक करके। शेप फॉर्मेट पे जाएंगे, शेप आउटलाइन, यहाँ से ब्लैक कलर मैंने ले लिया और इसका जो वेट है वो मैंने ज़्यादा कर दिया, ये देखिए। तो हमारी सीट बिल्कुल रेडी है। आप एक काम कर सकते हो, ये जो रो है ना, ये वाली रो जहाँ पे ये हमने एक्स्ट्रा सेल्स लिए हैं, इस रो को आप हाइड कर सकते हो। तो ये मैंने कर दी हाइड, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सीट प्रॉपर आपकी काम करेगी। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, मैंने यहाँ पे एक एंट्री कर दी, सिक्स सीरियल नंबर डाला, डेट मैंने डाल दी और यहाँ पे मैंने इनकम लिख दी, मैंने मतलब डिटेल में इनकम ही लिख दी है। और मान लीजिए इनकम मेरी हुई बीस हज़ार रुपये की। ठीक है, जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे सारी चीज़ें ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगी, ये देखिए। ठीक है, यहाँ पे ये जो है कैश बैलेंस नीचे नहीं आया क्योंकि फॉर्मूला हमने नीचे ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं कर रखा है, तो इसको पकड़ के नीचे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लीजिए। अब ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक अपडेट होंगी। ठीक है ना, तो अब यहाँ पे एक एंट्री और करके मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे एक एंट्री और करी, डेट मैंने डाल दी यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे मैंने किसी भी चीज़ का रेंट पे पे किया और मान लीजिए मैंने पे किया वो तीन हज़ार रुपये। ठीक है, जैसे ही एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए अब फॉर्मूला अपने आप यहाँ पे अपडेट हो रहा है, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक अपडेट हो रही हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप ये डेबिट और क्रेडिट यानी ये Balance sheet excel में बड़ी आसानी से बना सकते हो। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, बस बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं, थोड़ा प्रोफेशनली तरीके से आपको ये maintain करनी है। इसी तरह के और वीडियोज़ आपको देखने हैं ना तो चैनल पे जाओ, वहाँ पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आपको बहुत कुछ सिखा देंगे। इस ट्रेनिंग फाइल को आप डाउनलोड कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, डाउनलोड करो, प्रैक्टिस करो, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जरूर जाओ और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। मिलता हूं अगले वीडियो में। Thank you दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।